तो यार फाइनली कुछ दिनों पहले एक बवाल movie Transformer Rise of the Beast का ट्रेलर आया और इस ट्रेलर को देखने के बाद मैं ये कह सकता हूँ कि इस साल में यही एक मूवी है जो कि Marvel और DC जैसे बड़े स्टूडियोज़ की मूवी को टक्कर दे सकती है। अब देखो इसके पीछे भी एक रीज़न है कि आखिर क्यों ये मूवी Marvel और DC को पीछे छोड़ सकती है। तो हाँ यार, आज की वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक ऐसा फैक्ट बताऊंगा जो शायद आपने कभी ना सुना हो। अब देखो Transformer Rise of the Beast एक फैमिली एंटरटेनमेंट मूवी होने वाली है जिसमें हमें बम्बल बी मूवी के बाद की स्टोरी दिखाई जाएगी और इसके फ्यूचर की मूवीज़ के कुछ हिंट दिए जाएंगे। और साथ ही साथ ये एक साईफाई एंटरटेनमेंट मूवी होने वाली है जो कि ऑडियंस को अट्रैक्ट करने के लिए काफ़ी है। और अगर हम इन सारी चीज़ों को साइड में रख के बात करें ट्रेलर की, तो ट्रेलर काफ़ी ही ज़्यादा औसम था जिसमें हमें मूवी के प्रोटैगनिस्ट के बारे में बताया जाता है और साथ ही साथ हमें इस मूवी के प्लॉट का भी आइडिया मिल जाता है। अब देखो मुझे Transformer के यूनिवर्स के बारे में इतना नॉलेज तो नहीं है, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें इस मूवी के कैरेक्टर्स का बैकग्राउंड दे देता हूँ कि आखिर ये कैरेक्टर्स कौन है और कहाँ से आए हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं Maximals की, कि आखिर ये Maximals है कौन। तो बेसिकली Maximals ऑटोबॉट्स के डिसेंडेंट है जो अपने ऑटोबॉट्स यानी ऑप्टिमस प्राइम की आगे की जनरेशन है और ये ट्रांसफॉर्मर्स अपने आप को कार्स में ट्रांसफॉर्म करने की जगह ये लोग खुद को बीस्ट में ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं और इन लोगों की ऑटोबॉट से उतनी ज़्यादा नहीं बनती। अब देखो ट्रेलर की स्टार्टिंग में हमें सबसे पहले दिखाया जाता है ऑप्टिमस प्राइमल जो कि एक मैक्सिमल है और ये खुद को गोरिल्ला में ट्रांसफॉर्म कर सकता है। और ये भाई साहब अपने उसूलों के बहुत ही ज़्यादा पक्के हैं, मतलब समझ लो ये ट्रांसफॉर्मर्स का गीगा चैड है। और इसी के साथ अगर हम बात करें नेक्स्ट Transformer की तो वो है चितौर और ये एक मैक्सिमल है जो कि खुद को चीता में ट्रांसफॉर्म कर सकता है और साथ ही साथ बुद्धि बहुत तेज है इसकी। और अगर हम बात करें अपने लास्ट मैक्सिमल की तो इसका नाम एयर रेजर है जो कि काफ़ी शांत Transformer है, लेकिन अगर इससे कोई चौड़ा होने की कोशिश करता है तब ये भाई साहब कॉम्प्रो नहीं करते और उसे सीधा जाके मारते हैं। और जैसे अपने चितौर की बुद्धि बहुत तेज है वैसे ही इस Transformer की निगाहें बहुत तेज है। तो यार ये कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स थे जो हमें ट्रेलर में देखने को मिलते हैं और इसी के साथ साथ मूवी के हीरो के जैसे इस मूवी का विलन भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है जिसके बारे में हम किसी और वीडियो में बात करेंगे क्योंकि वो अपनी एक सेपरेट वीडियो डिजर्व करता है। अब देखो मैंने तुमसे वीडियो की स्टार्टिंग में एक बात बोली थी कि ये मूवी Marvel और DC की मूवीज़ को अच्छी टक्कर दे सकती है और वो इसलिए क्योंकि इस मूवी के विजुअल, स्टोरी लाइन, कैरेक्टर्स और विलेन भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और साथ ही साथ इस मूवी के एक्शन भी इस मूवी का सेलिंग पॉइंट बन सकता है जो कि हमें ट्रेलर में काफ़ी ही अच्छा देखने को मिला था। और इसी के साथ अगर हम बात करें एक अमेजिंग फैक्ट की तो काफ़ी सारे लोग इस चीज़ को लेकर कंफ्यूज रहते हैं कि आखिर Transformer रिप्रोड्यूस कैसे करते हैं, मतलब उनके आगे की जनरेशन पैदा कैसे होती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमें Transformer की जनरेशन टू कॉमिक्स में बताया गया जिसमें हमें पता लगा कि Transformer बडिंग प्रोसेस से रिप्रोड्यूस करते हैं और इस प्रोसेस में वो अपनी बॉडी से एक एनर्जाइज्ड लिक्विड मेटल निकालते हैं जिससे उनकी नेक्स्ट जनरेशन का बर्थ होता है। तो हाँ यार, आपको आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताना। साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching.